Paneer tikki का प्रोसेस तो बहुत लंबा है, तो आज उसका छोटा भाई paneer stick ट्राई करेंगे। इसमें ज़्यादा कुछ करना भी नहीं है। सबसे पहले डाल लो बॉल में paneer, वन टेबलस्पून नमक, one packet of chilli flakes, थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा धनिया, और इसमें डाल लो वेजिटेबल ऑयल। ध्यान रखें इसके अंदर आपको बस रिफाइंड ऑयल का यूज़ करना है, मस्टर्ड ऑयल और ग्राउंडनट ऑयल नहीं, अदरवाइज़ आपको इनकी स्मेल आएगी। अब इसको अच्छे से मिक्स करके मैरिनेट होने के लिए रख दो। अब मूव ऑन करते हैं स्लरी की तरफ। तो सबसे पहले लेंगे वन टेबलस्पून मैदा, वन टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर और थोड़ा पानी। स्लरी की कंसिस्टेंसी मीडियम होनी चाहिए, ज़्यादा थिक भी नहीं और पतली भी नहीं, अदरवाइज़ ये अच्छे से कोट नहीं हो पाएंगे। अगर आपको ज़्यादा स्लरी बनानी है तो सारे इंग्रेडिएंट की क्वांटिटी डबल कर लेना। चलो अब paneer देख लेते हैं। देखो सब अच्छे से मैरिनेट हो गए हैं। तो अब सब पर एक एक करके टूथपिक लगा लो। ये सेम प्रोसेस सारे paneer क्यूब्स के साथ करो। अब बस फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पर रखेंगे एक कढ़ाई और उसमें डालो रिफाइंड ऑयल। एक एक paneer को लेकर स्लरी में डिप करो जिससे कोट हो जाए और हॉट ऑयल में छोड़ दो। दूसरा भी ऐसी करो। अब ये सेम प्रोसेस सब paneer क्यूब्स के साथ करो। अब पाँच से छः मिनट तक सबको फ्राई होने देंगे। देखो ये हमारा फर्स्ट paneer फ्राई हो गया है अच्छे से और बाकी सब भी ऑलमोस्ट डन है। तो सारे फ्राइड paneer क्यूब्स को एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये मैंने प्लेट में सर्व कर दिए हैं क्योंकि अभी खाने के लिए रेडी हैं। देखो ये snacks बिना बेसन, सूजी, आटा, इनो, बेकिंग सोडा के बनाए तो ये बनाना एकदम इजी है। इसलिए आप जब भी छोटी छोटी भूख लगे तो ये बना लेना। और हाँ, इतनी अच्छी recipe बताने के लिए सब्सक्राइब कर देना।